दोस्तों अगर आप Microsoft Rewards यूज़ करते हो तो आपके लिए Microsoft Rewards ने आपको दो अपडेट्स दिये हैं अब दो अपडेट्स है एक गूड नियूस है और एक बैड नियूस है तो हम सबसे पहले बैड नियूस को पढ़ लेते हैं Hello Everyone, Sad News 250 Gift Card is out of stock and now new update 1 ID 1 device single radium in every 7 days मतलग की दोस्तों जो 250 वाला Gift Card है वो out of stock है और जो new update है उसमें एक ही ID से एक ही डिवाइस को radium कर सकते हैं 7 दिन में अब पांडा इसू fix in process जो पांडा इसू है उसको processing चल रहा है Now there is no fixed date of 250 gift card जो 250 वाला gift card है उसके कोई fixed date नहीं है कि आएगा है या नहीं भी आएगा तो and update is already processing soon there is and changes that 500 gift card will also be out of stock और जो 500 वाला gift card है ये भी सायद out of stock चला जाएगा जैसे कि दोस्तों 500 वाला gift card चला जाएगा out of stock हो जाएगा पर इसकी जगा पर कोई और आएगा gift card जैसे 700 वाला या 1000 वाला gift card आएगा लेकिन कोई बात नहीं आजाए लेकिन इन्हें VPN इंडिया में चालू कर देना चाहिए इंडिया से इन्हों ban कर दिया है लेकिन इन्हें VPN on कर देना चाहिए इंडिया में ताकि जो points है वो जल्दी जल्दी collect हो पाएं और हम लोग radium कर पाएं तो चलिए दोस्तों अब हम good news क नहीं होगा इंडिया में जो Microsoft rewards हो रहेगा तो इस रीडियम फेल्द वेट फोर वन जुलाई फोर आईडी तुवी रिफ्रेश अलोंग भी सर्वर एस ऑफ नाव अपडेट इच प्रोसेसिंग मतलब कि दोस्तों जो यह रीडियम फेल्द वता रहा है तो इसका वेट हमें जुलाई तक करना पड़ेगा अब रिफ्रेश हो रहे हैं जो सर्वर हैं ओ रिफ्रेश हो रहे हैं तो हमें एक जुलाई तक का वेट करना पड़ेगा फिर हम इसके बाद हम रीडियम कर सकते हैं अब इसके बाद हैं जो लोग देते थे अड़ करते थे वह पार्टनर चेंज हुए हैं जैसी कि दोस्तों अभी हमने गूड निउस में पढ़ा है कि जो रीडियम नहीं हो रहे हैं जो लोग रीडियम कर रहे हैं और रीडियम फेल बता रहे हैं तो हमें एक जुलाई तक का वेट करना पड़ेगा अभी जो जो सर्वर है वो रिफ्रेश हो रहे हैं ठीक है तो आपको वेट करना है एक जुलाई तक का फिर आपके जो रीडियम होने लगेंगे और चैनल पर नए हो तो वेडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्क्राइब कर देना ताकि ऐसे